नेता जी आजीरो नमस्कार मैं हूँ अनिल पांडे आपके पसंदिदा कारिक्राम नेता जी आजीरो में आप सभी दर्शंकों का स्वागत हैं खरगोन जिला मुख्याले पर मेडिकल कॉलेज के स्थापना को लेक करके जो चर्चा परी चर्चा का दोर चल रहा है वो आज फिलाल में पूरी चरम पर है हम इस कारिकम के जरिए एक आम राय तयार करने का प्रयास कर रहे हैं जिसके तहट जिला मुख्याले पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना सुनिश्चित हो सके इस आम राय में सत्तापक्ष, विपक्ष, सामाजिक संगठन, सामाजिक सेवा संगठन और आम जनता इन सब की मिली जुली एक राय होना नितान्त जरूरी है आज हमारे बीच चर्चा के लिए उपस्तित हैं कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता, युवा नेता वरिष्टता इसलिए कहुँगा कि लंबे समय से वो कांग्रेस में कायरे कर रहे हैं और इस समय मेडिकल कालेज संगर्श समीति से जुड़े हुए हैं पुषकर राजजी जोहान हम उनका स्वागत करते हैं हमारे बीच उपस्तित हैं भारती जनता पार्टी जिला प्रवक्ता प्रकाज भावसार जी हम उनका भी स्वागत करते हैं मैं आप दोनों अतितियों से ये पूछना चाहूंगा कि मेडिकल कालेज को लेकर जो एक आम चर्चा चल रही जनता के बीच की मेडिकल कालेज यहां होना चीए वहां होना चीए बढ़वानी चले गया खरगोन चले गया इसमें सबसे बड़ी जो एक राय बाकी रह जा रही है वो रह जा रही है सक्तापक्ष के प्रतिनीध्यों की और विपक्षी विधायकों की प्रकाज जी मैं सबसे पहले आप से पूछना चाहूंगा केंदर सरकार में भरती जन्तापार्टी की गोवर्मेंट है और सांसद बोल चुके हैं कि खरगोन जिले में ही Medical College की स्थापना होगी लेकिन लोग बार-बार यही जानना चाहरे हैं कि खरगोन जिले का वो इस्थान कौन सा होगा जिला मुख्याला है खरगोन या कोई और देखिया निल जी सबसे पहले मैं आपको इस बात के लिए वदाही देना चाहूँगा कि आपने खरगोन में Medical College खुले इस बात के लिए जो पहल की है और आपके चेनल के माध्यम से यह विचार जन जन तक पहुँच रहा है इसके लिए मैं आपके चेनल को और आपको सबी को धन्यवाद देना चाहूँगा क्योंकि आपने एक बड़ा प्रशन उठाया है कि कहां पर Medical College हो तो निशीद रूप से जो जनता के लिए सबसे सर्व सुईधा जनक इस्थान हो उस इस्थान पर Medical College होना चाहिए आज हम घरगोन जीले का भोगलिक परिद्रश्य देखते हैं तो खरगोन जीला मुख्याले जो है आप दक्षीन में जाएंगे तो भगवान पुरा विकास खंड जिरन्या विकास खंड और पुर्व में जाएंगे तो भिकन गाउं विकास खंड गोगाउं विकास खंड इदर आप पस्यामेन जाएंगे तो शेगाउवीकास खंड और खरण विकास खंड मद्धे में हैं इसी प्रकार उत्तर मे आप जाएंगे तो कसरावत विकास खंड और बडबा विकास खंड आधि कि सीमा वह खरण जिला मुक्हयल तो केंद्र बिंदु है, राजनितिक दरश्टी से भी देखे, तो केंद्र बिंदु है, और भोगोलिक दरश्टी से भी देखे, तो केंद्र बिंदु है, तो यहां की जो भोगोलिक सरश्णा है, हम जब देखते हैं, दुरस्त इलाज का सिर्वेल छेत्र है, जो भगवानप विश्टान होकर सर्वसुजदा युक्त इस्थान खरगोंजिला मुख्यल है गोगाव बलाग और सनावत बलाग के भी कुछ इससे देख से सनावत छेत्र से जो बेडिया जो मिर्चा मंडी के रूप में ख्यात है वो छेत्र भी देखे तो सर्वसुजदा युक्त गया बलकवडा देख लो कसराओ देख लो उसका अंदर छेत्र देख लो आधी जब मैंने खुद ने जब इसको अध्यन किया और मैंने फेस्बूक पर भी एक नक्सा जारी किया तो लोगों को समझ में आया कि यह जो खरगोंजिला मुख्यल है यह वास्तों में केंद्र ब वास्ताल के उन्यन के लिए केंद्र सरकार द्वारा मंजूर किया गया था उसको राजनीतिक पद प्रतिष्ठा और अपना वर्चस्व दिखाने की द्रश्टी से बढ़वा अपने महेश्वर की विधायक जो तत्कालिक उस समय चिकित्सा शिक्षा मंत्री भी थी विजे लेश्मी जी साधो उनके द्वारा अपने विधानसवा छेत्र में ले जाया गया तो यह मेरी द्रश्टी से जो आपने बात रही है कि कहां होना चाहिए तो सर्व सुईदा युक्तिस्थान खरवन जिला मुख्याले है और यहीं पर यह मेडिकल कालेज की स्थापना होना प्रकाश जी इसमें एक सवाल जो छूट गया आपसे वही सवाल यही था कि सांसद महोदे ने अभी जिला मुख्याले का उलेख नहीं किया है इसको लेके काफी पशोपेश की स्थिति है लोगों में अभी भी चर्चा है आम जनता के बीच में बात है कि सांसद महोदे ने अभी इसपश्ट नहीं किया है कि जिला मुख्याले पर ही मेडिकल कालेश की स्थापना हो देखिए सांसद महोदे ने एक बात जरूर कहिए कि जहां जन्भावना होगी उसका उस पर विचार किया जाएगा और जन्भावना है आप देख रहे हैं कि खरगोन विदानसवा च्चासा यहीं जाता है कि कछोन जीला मुख्याले पर हो भाग्वान पुर च्चचच्र भी चाहता है तो है सभी हम किस जूड और करके मांग कर रहे हैं कि खरगुन जिला मुख्य लेप होना चाहिए तो निश्शी दुरुप से सांसद मोहदे भी जन भावना के विप्रित नहीं जाएंगे जहां कि जन भावना सर्व सम्मति से विचार कर रही है कि खरगुन जिला मुख्य लेप हो तो निश्शी ताक पर रखकर कई कारे किये गए हैं प्रजनता जिनके लिए आज तक परेशान हो रही है लेकिन हमारी तो यही शुबकामना रहेगी कि इस बार जन भावना जो है बहुत जादे उद्वेली थे और जन प्रतिनीजियों को उसका सम्मान करना ही पड़ेगा इस्तिती वो बना है पुशकर जी मैं आपसे यह पूछना चाहूंगा कि जब यह मंजूरी हुई महेश्वर मंडलेश्वर जो इस्तानों का चैन किया गया था वहाँ पर इसके लिए बाकाईदा अकबारों में न्यूज आई लोगों ने बधाई दी सारी चीज हुई उस समय भारती जनता प समीती, मेडिकल संगर समीती से जुड़ा हूं तो पक्ष और विपक्षी बात नी लेकिन राजनीती से उठकर एक बात यह कहना चाहूंगा कि यहां बीजेपी और कांग्रेस को हमने दर किनार किया है और सिर्फ हमारा मोटो अभी है खरगोन उस समय के जो तातकालिक विधा प्रायक, सांसज्यो रहें उन्होंने इस पर क्यों नहीं विरोथ किया यह प्रश्नवाचक चिन्न है खरगोन के अभी तक के समूचे विकासों के उपर क्योंकि कहीं चीज़ें इसी खरगोन आई जो खरगोन से बाहर यहां की राजनीतिक परेकास्टा नहोने की वज़े से बाहर चले गई उसमें इसके पूरू में भी मक्का प्रसकर्ण केंद्र आया हम जमीन अलाटनी करा पाए हमारे पास केंद्री क्रशी महाविद्याले आया उसको हम करानी पाए रेल के मामले में भी इसी कहीं चीज़े हुई और इसी प्रकार से मेडिकल काले जी पहली बार अनिजंग ये निजिए तिसरी बार हमारे आया है एक बार पहले आया तो खंडवा गया खंडवा से ट्रांसंपर हो के विदीशा चले गया सेकंड बार आया जब भी हमारे जो राजनीती थी वो उसको बरो-बर फेस नहीं कर पाई और फुर सेकंड बार खंड़वा गया और जब थर्ड बार हमारे आया तातकली मंतरी हमारे विज़ लक्षमी सादो जी थी और हर वेक्ति अपने शेतर में विकास चाता है और स्वास्पंत्री होने के नाते आधरनी दीदी ने महश्वर को चुकि जीला बनाना चाहती हैं और जीले के प्रयास रथ हैं तो उन्होंने पूरा अपने राजनीती का फाइदा लेते हुए उस कालेज को महश्वर में इस्तापित करने के लिए पुरा जोर लगाया और साथ में हमारे जो जन प्रतिनी दी हैं जो विदायक और सांसद हैं इन लोगों ने विरोध नहीं किया और आज ये दी कर रहे हैं तो ये गलत है क्योंकि उस समय जब खरगोन के लिए मैं खुद भी दिल्ली गया था और सांसद जी के साथ मैंने आदरनी स्वाथ पंतरी जी से भी मिला हम लोगों ने बताया कि साब खरगोन में पंद्रा सो ओपीडी होती पड़ दे लगबग आट से दस डेत होती है इसके अलावा हमारे हैं जो 500-600 बिस्तर का हस्पिटल है इसको बढ़ानी के लिए हम लोगों ने प्रयास किया है तो ये सारा जो सिस्टम है कि आप महशवर कालेज बनाओ के तो भी बढ़वा और सनाव से 40 किलोमेटर आ रहा है आप महशवर से धामनोत को जोड़ो तो भी वो उसकी कंडिशन महीं आ रही तो खरगोन सराउंडिंग एरिया में भी सेंटर था और सारी चीज का जब हमने डाटा, CHMO और सभी लोगों से लेके दिल्ली में लगाया तो डाक्टर हर्षवर्दन ने कहा कि आप ये कालेज तो में चुकी में भी एक डाक्टर हूँ और बच्चों को प्रेक्टिस के लिए मरीजों की जरुवत होती है और आप जिस जगे हॉस्पिटल नहीं है जिस जगे एक टपा प्लेस पे आप बोले ये मेडिकल कॉलेज कर रहे हो ये मतुकांग शा में आप बच्चों का नुकसान कर रहे हो ये खुद डाक्टर हर्षवर्दन जी के वर्जन थे तो उस समय भी हमने कहा तो उन्होंने उस पर रिमार्क लगा है कि यार ये जो महश्वर आप दे रहो महश्वर या मलेश्वर कर रहो ये गलत है चुकि ये जो भी हुआ है ये सारा भोपाल से हुआ है क्योंकि हम लोगों ने तो कॉलेज दिल्ली से जो है जीला मुख्याले को दिया है कि जहां पर ये इस हॉस्पिटल को उन्यन करना है और उसके बाद में वहाँ पर मेडिकल कॉलेज इस्ताफित करना है लेकिन कहीं न कहीं राजनेति महत्व कांक्षाओं की भेट चड़ा और जीला मुख्याले को जो सोगात मिलना थी वो कहीं न कहीं हमारे लोगों की कमजोरी की वज़े से मैश्वर मलेश्वर में हुई पुछकर जी आपको साधुवाद इसके लिए बड़ी साब गोई से आपने स्विकार किया कि राजनेतिक इक्षा शक्ति की कमी रही और उसी कारण से यह बार-बार मेडिकल हमारे यहां कॉलेज स्विकरत हुए और बार-बार यहां से इस्थाना अंतरित होके दूसरी जगे चले गए साथ यह भी बड़ी खुशी की बात है कि यहां पर भारती जनता पार्टे के जिला प्रवक्ता और आप जैसे कॉंग्रेस के युवानेता मुझूद है लेकिन दोनों स्विकार कर रहे हैं कि खरगोन मेडिकल कालेज के मुद्दे पर हम दोनों एक हैं और बहुत अच्छी बात है पुशकर जी मैं आपसे एक सवाल और करना चाहूंगा आपने कई चीजों का उलेक्या जो खरगोन जिले में आने वाली थी संब्भों थी, लेकिन किसी कारन से आएह संब्भा हो गई। उस समय खेर लेकर बढ़े कोई जना者 नद फ़जे भी नए हुए जिए मेडिकल कॉलेज test friend मेडिकल कॉलेज का मद परगोन कालेज आरो की मुद्दा है या सचमच मेडिकल कॉलेज कवर बीच लेंosition करोना काल खत्म हुआ था और पार्लेमेंट चालू हुई थी उसी समय हम लोग दिल्ली गए और मैंने जब यह हुआ उसी समय में ने हमारे लोगोन मुक्यल है को है अब यहां पर जो भी किसी की महतकों आंग्शा रही या जो भी राजनीतिक दबाव रहा उसके तक लोगों ने नहीं किया वो उस पर जाना नहीं चाहता मैं लेकिन यह जरूर है कि हमने इसका जाके दिल्ली में विरोत किया कि साब यह कालेज खरगोन किया जाए ना कि इसको महश्वर किया जाए कलेक्ट साब ने कहा कि साब जीला भी मंजूर हो रहा है और आगे भविश्च में आपको खरगोन में कालेज मिलेगा आपके हां के नेता लोड नहीं ले रहे हैं इस चीछ के लिए हमने उनको यहीं कहा है मैंने साब आज आप ब से आपने इस चीछ को सुईकार किया कि नई खरगोन जिला मुख्यले पर ही मेडिकल कॉलेज इस्थापित हो और उसके लिए आप सभी लोग प्रयाज भी कर रहे हैं उसके लिए भी आपको साधुआ प्रकाश जी हम राजनेतिक सवाल करते हैं लगता है कि राजनेतिक हम उ उस इस्तिती में भी एक अदद मेडिकल कॉलेज के लिए जो तीसरी दफ़े हमारे अहां स्विक्रत हुआ है हमको संघर्ष करना पड़ रहा है क्या आम जन प्रतिन निद्यों को यह नहीं लगता जैसे आप बता रहे हैं कि इस पूरे रेडियस में जो सेंटर है वो खरगो लेकिन उसके बावजूद भी स्विकरत हो चुके मेडिकल कालेज का बजट शिवराज सिंग सरकार ने रोक दिया माना यह जा रहा है कि बजट रोकने के पीछे यही चीजे थी कि इस मुख्या इस मेडिकल कॉलेज को उठा करके बढ़वानी में शिप्ट किया जाए एक आ बढ़वानी में जो प्रियास किये हैं वो अलग है क्योंकि केंदर सरकार और भाजपा की जो मंसा रही है कि प्रतेख जीला मुख्यले पर एक मेडिकल कालेज हो तो इसी परिजास्ते में उन्होंने बढ़वानी के लिए जमीन इतलास की है तो वो उनका अलग विजन है कि बढ़वानी जीले को भी मिले लेकिन खरगोन की मेडिकल कालेज खरगयन में रहे इस बात को भी वो इस्पेश्ट कर चुके हैं अब मुद्दा के वल यह बचा है कि जो महिश्वर वाला मामला था उसको खरगोन हमको डावेट करना है और इसके लिए क्यों महिश्वर सब्सक्राइब करता हूं कि आप सहर्देता दिखाए और जीला मुख्यला पर मेडिकल कालेज के लिए स्वयम प्रस्ता बनाकर भेजे ताकि पुरी जीले की जनता को लाब मिले क्योंकि मेरा यह मानना है कि आगे और पीछे कभी ने कभी तो बढ़वा या महिश्वर दो मे से कोई जीला बनेगा तो जब जीला बन जाएगा कब आप अपने शेट्रे के लिए विसे स्क्रियास करना और हम खरगोन वासी सब आपके साथ कंदे से कंदा मिला का सहयोग करेंगे लेकिन आज खरगोन जीला मुख्याले को इस मेडिकल कालेज की बहुत नितानता आउशक होती है मैंने सुयम अस्पताल में जाकर के देखा कि जो हमारा जीला अस्पताल है वो अभी इतना देवलप नहीं है कि यहां पर गंबिर से गंबिर बीमारियों का इद्राज हो सके बनीजवत आज खंडवा जो मेडिकल कालेज है उससे तुलना की जाए तो हमसे कई आगे जिला और वहाँ पर अभी अर्वा से बहुत सब्सक्राइब बहुत शारी समस्या आई इसको में भारती जनता पारटी के में परभारी के रुप में भी स्विकार करता हूं और इन सब चीजों को देखने के बाद महिसुस हुआ वास्तों में जिला अस्पताल का अन्यान यहां पर भी विश्ची सब्याइब उठा सके मेडिकल कालेज होने से भभषीष समय यहांपर थार्दिक में ब्खक्रण निकल सकते हैं और गाउं गाउं जहां पर आज की तारिफ में डाक्टरों का अभाव है वहाँ पर डाक्टरों के हम पूर्ती कर सकते हैं तो इन सब चीज़ों को देखते हुए हमको Medical College के आउशकता यहाँ पर महसूस हुई और हम इस माम को निरंतर जारी रखेंगे और जब तक जारी रखेंगे जब तक यहाँ पर हमारा Medical College स्विक्रत होकर बन नहीं जाता है और जब तक काम करना शुरू नहीं हो जाता है तो यह हमारी संगर्स समीत्य के साथ सभी आज पांच विदान सभा के जन परतिनीदी और आम जनता भी जूड़ चुकी है क्यों महेश्वर के जनता से मेरा निवेदन है कि मा अईल्या की नगरी में आप निवास करते हैं मा अईल्या ने जिस परकार की सहर्देता दिखा करके पुरे भारत वर्सका विकास करने में उन्होंने अपनी महती भूमी का निवाई थी उसी परकार आप भी एक बड़ा विसाल हर्दे लेकर के इस जिला मुख्यले को अपनी सोगात देने के लिए आगे आए और आप अपनी जीत छोड़ दे मेरा ही आप सबसे निवेदन है प्रकार जी ये सच्पुच आपने सही बात कही कि महेश्वर की जो जनता है उनको भी हमको साथ में लेकर ही चलना पड़ेगा क्योंकि हम सब एक राय होकर कि अगर ये इस हास्पिटल की स्थापना करते हैं मेडिकल कॉलेज की स्थापना करते हैं तो निसंदे ये शेत्र के लिए अच्छा होगा जिले के साथ साथ क्योंकि आसपास हमारे बढ़वानी जिला धार जिला, अली राजपूरा जहाबवा तक कोई भी मेडिकल कॉलेज नहीं है खंडवा के अत्रिक्त तो इससे निसंदे आसपास की जो जनता उसको लाब मिलेगा लेकिन जरूरी है इसके लिए जैसा कि आपने कहा कि महेश्वार के आम जनता भी बड़ा दिल ले करके वहां के जो विधायक हैं वो बड़ा दिल ले करके इस चीज के स्विकार करें कि जिला मुख्यालाय पर मेडिकल कॉलेज की सापना हो अब प्रकाजी हम यह जो सवाल पूछ रहे हैं यह आम जनता के मन में चल रहे हैं और आप लोग जो जवाब दे रहे हैं उससे इस्थितियां निरंतर साफ होती जा रही है और एक स्वस्था अंदोलन खड़ा हो रहा है इसलिए हम यह सारे सवाल आपसे कर रहे हैं प्रकाजी मैं एक इस्थिति और आपसे साफ करवाना चाहूँगा कि जैसा कि कहा गया है कि अपनी सरकार बनने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक संसदी शेत्र में एक मेडिकल कॉलेज की घोषना की थी लेकिन खरगोन बढ़वानी जो है एक ही संसदी शेत्र है अगर खरगोन में मेडिकल कॉलेज खुल जाता है तो उस घोषना के विपरीत यह तो बढ़वानी में एक प्रस्ताव बना के भेजा है तो लोगों का यही मानना है कि अंत्रतों गत्वा यहां के कॉलेज को बढ़वानी ले जाने का प्रयास है क्योंकि अभी राजनेतिक शक्ति जो है वो पूरी बढ़वानी में ही केंद्री थे वहीं पर केबिनेट मंत्री राज जिस्तर के वहीं पर सांसद हैं देखिए मद्दवर्देश में इसे उधारण है कि एक ही संसदी शेत्र में दो मेडिकल कालेज की सोगात भी मिली है आप मंसोर और निमच शेत्र को एक उधारण के रूप में ले सकते हैं और मात्र 55 किलोमेटर की दूरी पर ये दोनों सोगाते वहाँ पर मिली है तो यह नही क्या सकते हैं कि खरण में एक ही संसदी शेत्र में एक मिडिकल कालेज आया है बढ़वानी का प्रतक से खूल सकता है और खरण का भी सकता है दोनों के बीच की दूरी बी 90 किलोमेटर की है बढ़वानी शेत्र भी बहुत-बड़ा ट्राइबल वेल्ट है और उसने लगए आ यहां का अस्पताल में OPDB है और सारी सम्भावना देखते हो यहां पर मेडिकल कालेज की मांग को हम पुर्जोर समर्थन कर रहे हैं निशीद रूप सांसच जी भी इस कारे में सहबागी बने हैं और कुछ समय में उनकी और से भी ऐसा सामने आ जाएगा कि वो खुल करके कर रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेके मुद्दा होता है भूखन का एक बड़ा भूखन चाहिए सो एकड़ से भी लगबग बड़ा एक शेत्रफल का भूखन चाहिए उसके लिए घरगोन के आसपास केसे व्युस्था हो जाएगी इसके देखे इसमें यह तो दो चीज़ें या तो शाज की भूमी हो या एक्वाइर की जाए तो जाल और परसुख से चर्चा भी थी करें पिछले चार दिन को निर्देशित किया है कि शहर से तक्रीब इंचार-पांच किलोमेटर की दूरी पे कोई भी सो एक्सों जमीन भूंडे और कालेश के आवंटर की देख करें तो उसमें जो मुझे जानकरी लगी है किसी प्रशासनी का दिखाई चर्चा ना मुझे जो अपनी नीजी जानकरी लगी उसमें टेमला रोग पर और एक डावरी आप देल्ट में और एक हमारी में बीच में रोके प्रक जमीन चाहब तो तीन इन लोगों ने लेंड देखी है एक एरीश्टिप के पास में हैं सो सवा सो एकर जमीन और दूसरी जो है टेमला रोड पर है जो लगबग तेड़ सो एकर संती है और एक तिसरी जो है वो डावरिया रोड पर है तो तीनों में से अभी मान के चलें कि इस वीक के अंदर कभी भी जमीन का होंटन हमारे खर्बोन शहर के मेडिकल गालिज का हो जाएगा ऐसा सुत्रों से ग्यात हुआ है कि किसी प्रशासनिक अधिकाली की में वो नहीं करना चाहता कि मुझे कोई जानी करी लेकिन जो मेरे अपने सोर्से से उससे मुझे ग्यात ह हुआ है कि यह चीज चार दिन पाच दिन में होने वाली है अब चुकि मैं इसमें एक भाई साब एक बोलना चाहूँगा कि जिससे हम दिल्ली में थे और स्वास पंत्री जी से हमानी चर्चा हुई उसके आने के बाद में चुकि रेलवे का बजट सतर चल रहा था माननी सां घंसाजी ने प्रशन उठाया था चुकि में चर्चा हूई तब बताया कि हम रेल तो नहीं ला सकते हैं कि बड़वाणी टू घंडवा वाला जो हमारा रेलवे का प्रपोजल हुआ था वो रिलवे प्रपोजल हमारा थेल क्योंकि उसमें क्या रिविन्य नहीं हो रहा है त और सानावाद से जो है हमारी इंदोर टू हेदराबाद जा रही है तो इस बीच में हम निमाड खेडी से जुलवानिय के लिए शटल मागे हमारे खड़गोन के लगबद थर्मल पावर तक हमारी रेल आचुकी है माननी सानसद जी ने उसी समय अपने डायरी पे नोट किया और तो ला खुषकर जी मैं इस पर कोशन करूँ आगा और में उनको साद ववाद देना चाहूँ और उन्होंने जो मैंने चाह उसी तरह से संसद में कोशन किया कि साथ ये जो शटल मुझे शटल शाहिए ले नी चा लिए करेंगे यह सांसद जी का मैंने उसी दिन आभार वेक्ट किया आपने मेरे को मैंने का सांसद में रखा और उसको मैंने का अपने अमली जामा पेनाया अब जब भी ये बारी आएगी कि आपकी मनमार टू इंदोर लाइन डलेगी उस बीच में खरगोन होके हमारी रेल निकलना है तो ये जो टेमला रोड की जो हम जमीन की जो चॉइस करने हैं जो मेरा अपना नीजी मत है तो ये कहीने कहीं एरलाइन में जो होता है जो रूट सर्वे होता है उसमें सेल्दा से जब रेल जुलवानिया जाएगी तो उसमें कहीने कहीं टेमला और खरगोन के बीच का स्टेसन बनेगा ट्रेन को ना पानी की नहरों जैसी गुमाते हुए जिसको सीधी ले जाना है तो कहीने कहीं तो ये हम मेडिकल कालेज को भी इस जगे इस्ताफित इसलिए करना चाते है कि ये हमारे रेलवे ट्रेक पे होगा क्योंकि हमें सानावत से दिल्ली जाने के लिए बॉम्बे जाने के लिए दोनों जी की ट्रेन मिलेगी साउथ में जाने के लिए हैदरापाद के लिए ट्रेन मिलेगी और जुल्वानिया जाएंगे तो भी हमें बॉम्बे की और इंदोर की और राइस्तान जाने की ट्रेन मिलेगी तो हमने सांसजी से यही कहा कि साब ट्रेन हमें नहीं चाहिए. आप शटल कर दो हम जुलवनय से ट्रेन पकड़ लेंगे, हम सनावा से ट्रेन पकड़ लेंगे. तो वो भी लगबग सांसच जी ये दी महतों कांग्छा रही कि उनकी भी लोकसभा शेतर का विकास हो तो वो अबली जामा पिनाएंगे अब दूसरा रहा कि जब हम बिले अब इस मेडिकल कालेज में तुरूटी कहां से पेदा हुई उसको मैं आपको जिक्र करना चाहता हूं कि जब हम दिल्ली में मिले तो सांसच जी ने स्वासपंत्री जी से चुकि उनका जनम दिन था उस दिन उनको बजाई वी दियो में भी साथ में था मेंने भी उनको बजाई दी मैंने समय लिया था इस मेडिकल कालेज के सब्जेक्ट में बात करने के लिए साब से कि आप इस सारा डीटेल एक एक चीज का रेकार्ड दिया उनको वहां सांसच जी ने सारी बातचित होने के बाद इस बीच में नई शुरुवात कर दी तो उससे कहींने कहीं हमारे इस पूरे प्रोजेक्ट में विराम लगा है कहींने कहीं हमारा ये खरगोन आने वाली जो चीज थी उसको एक थोड़ा सा लोगों में डिस्पूटेट बना कि यार ये बढ़वानी जाएगा ये खरगोन कि यही चीज रतलाम में और नीमच में और मंसौर में चीनों के बीच के दूरी एक सो currently है क्षिंट में तो मेरा मानना यह है कि हमारे यहां चीज हो जाने के बाद आप मांगते हैं आपको तो क्योंकि आपका 100% आदिवसी बेल्ट है महराज की सीमा गुजरात की सीमा से जुड़ा हुआ है आपके अधार जीले का कुक्षी बड़ा शेतर जुड़ा हुआ है आपको तो यह चीज मि कारण और हर व्यक्ति यहीं चाहता है कि मैं सांसद हूं या मैं विदायक हूं यह चीज मेरे यहां बने कहीं महत्वा आंक्षा गजिन जी की वहाँ पर आई और हमारे मेडिकल कालेश को थोड़ा सा विराम लगा सचमुच आपने जो कहा डाक साब कि कुछ महत्वा का आंक् चीज में सखिए बिदागा हो वहाँ पर सभी पक्षोर या विपक्ष उसको एक हो करके एक इसा नीडने लेना चाहिए जो बड़े बड़े तोर पे लाब कारी हो अ प्रकास जी कर्गोन जिले अरि कर्गोन बिदान सवा की हम बात करें जिला मुख्याले की बात करें लंबे समय तक कांग्रेस का शाषन रहा प्रदेश में लंबे समय तक करीब 15 साल हो गए भारती जनता पार्टी का भी शाषने बीच में भी भारती जनता पार्टी बेठी इस्थानी जो हम जिला मुख्याले गया आसपास की विधान सभाज सीटों की बात करें एक समय ऐसा था कि सभी सीटों पर कांग्रेस का कबजा था एक समय ऐसा भी रहा जब सभी सीटों पर भाजपा का कबजा रहा लेकिन खरगों जिला मुख्याले को आज तक इसी कोई सोगात नहीं मिल पाई जिससे उसको प्रदेश में या देश में पहचाना जा सके केंदर में भाजपा की सरकार नहीं होती थी राजजय में होती थी राजजय में यह हमारे हमें हां ल authors की सरकार होती तो धू caste केनर में भाजपा की सरकार है और प्रदेश के ज़से सरकार है तो हम इस बात को लेकर आशनवीत है कि जो आप यहां पर जिला मुख्यले से उठ रही है इसको प्रदेश सरकार भी और केंद्र सरकार भी गंबिरता से लेगी और हमको हमारी जो सोगात है जो पूर्व में घोसी थे जिला स्पताल के उन्यन के लिए वह हमको मिलेगी चुकि आपने एक बात कही कि तालमेल का वहार रहा जब यहां पर कमलनाज जी की सरकार आई तब यहां जिला मुख्यले की जो विधान सबा है इस विधान सबा के विधायक महोदे ने इसका पूर्जोर विरोत करना था कि वही मेरे विधान सबा छेत्र की कोई सोगात आप स मेडिकल कालेज खरगन में स्थापी तो इसके लिए दे और पुना मुख्यमंत्री जी और प्रदान मंत्री को आप पत्र लिखे कि हमारे विधान सबा छेत्रों से हमारे नजदी की केंद्र से जो मेडिकल कालेज चले गया है उसको वापस दिया जाए और इस मांग में हम सं क्याले पर मेडिकल कालेज हो और इसकी मांग के लिए हम अनरवाज संगर से करते रहेंगे कि बाइसाब ने प्रकास जी ने कहा कि विधायक ठीक है यह सारी चीज़े हो चुका है जब आज केंद्र में आपकी सरकार है प्रदेश में आपकी सरकार है परसो शिवराज सिंग को उज़ेन आते हैं और कहते हैं कि उज़ेन मेडिकल कालेज खोला जाए है तो मेरा कहना यह है कि यह ऊज़ेन हैं कि छे मेले कांगरेज के है ठीक है उन लोगों ने उस समय उनका जो भी रहा हो मैं उस चीज के लिए माफी चाहता हूँ उन सब की तरफ से भी माफी चाहता हूँ लेकिन जब आज पूरे प्रदेश में खरगोन जीला करोना का सबसे बड़ा गड़ बन चुका है जब आप उजेन के लिए सोच रहे हैं मेडिकल कालेज तो आप अपनी इच्छा शक्ती आपकी सारी विवस्ता हैं आपके हाट में केंदर में आप हो, राज में आप हो जीले में आज आप बेठे हो तो आज आप अपने बड़े दिल से इस खरगोन को मेडिकल कालेज क्यों नहीं दे देते शिवराज सिंग जी ने एक ही वन वाइस बोलना चाहिए कि निमाड अंचल आदिवासी अंचल है और मैं सारी चीजों को शुन्ने करते हुए खरगोन शहर को इस कॉर्मेंट हस्पिटल को ये मेडिकल कालेज की सोगात देता हूँ तो मैं दिल से उनका अभार व्यक्त करूँगा सारवजनिक मंच से मैं जाकर बीजेपी के मंच से खड़ाओकर उनका अभार व्यक्त करूँगा एक कांग्रेस का लीडर होने के नाते भी कि स्रीमान आपने इस तमाम निमाड अंचल की आदिवासी और जो सामने लोग हैं उन सभी को एक जो सोगात दी इसके लिए मैं आपका अभार व्यक्त करता हूँ मैं खुद मंच से जाकर ये कहूँगा शुरा सिंग जी अपना दिल बढ़ा करकर तो बोलिए आपने उजिन में कह दिया उजिन से ज़्यादा यदि आप देखोगे तो हमारे लोकल खरगोन पूरे खरगोन जीले में आज सबसे पहले बलेक फंगस कहा आया जिर्निया से शुरुवात हुई बिकन गाउं से शुरुवात हुई आज करोना में अनफिशल खरगोन जीले में 3,35 मोते हो चुकी है जिसका रेकार्ड सिर्फ 214 या 15 है लेकिन अनफिशल क्या है या आप खुछ जानते है तो आपको सारी मार्मिकताओं को लेते वे और खरगोन लोकल को मेडिकल कालेज के लिए बिना किसी द्वेश के बिना किसी में तो बोलूँगा बजट के भी कि आज आज आप बोलो बजट में रखेंगे सब चीजों को सुनने करते हुए आज आज आप एक गोशना करें कि खरगोन हॉस्पिटल को में मेडिकल कालेज की सोगात देता हूँ प्रकाश जी इस बात में कोई दोर आय नहीं है कि केंध्र सरकार मेडिकल कालेज जिले के लिए सुईकरत कर चुकी है इस्ठान का जो चैन है वो राज्य सरकार के पाले में ही है राज्य सरकार जिला प्रशासन से प्रस्ताव मंगा करके इस चीज को तत्काल स्विक्रत कर सकता है तो प्रदे सरकार ऐसा क्यों नहीं कर रही है और इस्थानी जो सांसद है वो इस चीज को कुछी दिनों में उटाते हैं क्यों नहीं निश्ची दुरुफ से ऐसा होने जा रहा है चुकि आपके चेनल के मद्यम से हम डिबेट में हमारे दो पूरो जीला देक्ष इस बात को यहां पर आकर कहे चुके हैं माननी रंजीत जी और माननी बाबुलाल जी कि हम जीला मुख्यले पर मेडिकल कालेज की सोगात लाएंगे और यह जीले में हमारे लीडर हैं और इनके माद्यम से यह बात माननी शीवराज जी तक माननी परदान मंतिजी तक निश्ची दुरुफ से पहुचेगी और मैं इस बात को लेकर आसानवीद हूँ कि जब हमारे नेताओं ने बोल दिया है कि मेडिकल कालेज खरगोन आएग में इस बात के लिए हमारे नेताओं को भी धन्यवाद देना चाहूंगा साथ ही कल विपक्ष में जो महत्पूर्ण भूमी का निभार हैं पुरुविधायक परस्राम जी डंडिर ने भी इस बात को सुईकर किया में उनका भी आवार मानता हूं क्योंकि यह मुद्दा ऐसा और पक्ष और विपक्ष के नेता होने के बावजुदाज दोनों ही विएसे जो मेडिकल कालेज संगर समीती है उससे जुड़े हुए भी है तो एक यह बहुत अच्छी चीज खरगों जिले में सामने आ रही जिला मुख्याले पर कि भारती जनता पार्टी हो कॉंग्रेस ह अन्य कोई भी राजनेतिक दल हो कोई समाज से भी संगर्ठन हो आम जनता हो सभी मिलके मेडिकल कालेज की स्थापना जिला मुख्याले पर हो इस मुद्दे को लेकर एक साथ है एक जूट है और हमने जो भी यहाँ पर इस चर्चा के दोरान राजनेतिक सवाल किये जो सत्ता से जुड़े विपक्ष से जुड़े जन प्रतिनिद्यों के स्टेट्मेंट को लेकर हमने जो यहाँ पर बात उठाई यह सवाल आम जनता के बीच तेर रहे हैं और कहीं ना कहीं वो इसका जवाब सुनना चाहते थे आप दोनों से चर्चा के बाद वो सारे बहुत सारी ची संगर समीती का अगला कदम क्या होगा संगर समीती का अगला कदम है थोड़ा सा करोना भूम कम हो तो हम लोग एक बार बोपाल में वरिष्ट जो मंत्री हैं और मानिमुक्य मंत्री जी हैं उनसे एक बार इस मेटर में चर्चा करेंगे उसके बाद में दिल्ली में वानिस्व विस्तर के एक होस्पिटल के लिए टेंडर भी लगा उसको तो चुकी शुन्य करवाया है लेकिन इस तरह के टेंडर्स लग रहे हैं पैसा वंटित होके आ रहा है तो कहीं ने गई वो बाद में ये न हो कि हमारी बिल्डिंग का पैसा वहां वंटित होके आ जाए फिर उसके के लिए नहीं हमको वापी से प्रक्रिया चालू करना पड़े उसलिए एक बार हम चाहते हैं संगर समीति में सभी बीजेपी कॉंग्रेस और सामाजीक संगठन और सारे पत्रकार लोग सभी लोग उसमें से एक समीति बनाएंगे और दस से ग्यारा लोगों का ग्रूप स्थापना खरगोंजीला मुख्याला पर एक द्रण संकल्प लेकर आप चल रहे हैं आम जंता से आपकी क्या पी लोगी इस समय आम जंता को धन्याद देना चाहूंगा चुकि यह मुहीं आम जंता द्वारा सोसल मीडिया के माध्यम से ही उठाई गई थी और जब सोसल मीड जो जन्भावना है उस पर खरा उतरने का प्रयास करेंगे और निशीद रूप से राजनीतिक दलों के माध्यम से और सासंद प्रसासंद के माध्यम से हम यह पर मेडिकल कालेज की सोगात लेकर आएंगे आप से हमारा क्यों एक ही अनुरोध है कि जब जब भी हमें आउशकता पड़ेगी आप हमारे साथ कंदेल से कंदा मिला कर खड़े रहें और निशीद रूप से कोरोना का जब संकर्मन कम होगा तो हमारी मां को लेकर जन्ता के बीच पुना पहुंचेंगे हो सका तो सदस्य ता अभिहान भी चलाएंगे लेकिन लगता है कि उससे पहले ही समस्या का हल कुछ न कुछ निकलाएगा निसंदे इस कारिकम का उद्देश है आम जनता को मेडिकल कॉलेज की स्थापना के सच से रूबरू कराने का और हम इस कारिकम में जिस भी शक्सियत को बुला रहे हैं उनके द्वारा आपके कई उन सवालों के जवाब मिल रहे हैं जो आपके मन में तेर रहे हैं और हम चाहेंगे कि जरूर से जरूर नजदी की समय में ही प्रदेश सरकार इस्थानी प्रतिनिधी मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर एक जुठों एक मंच पे आएं और एक क्राय प्रकट करें ताकि आम जनता भी इस मुद्दे को जोर शोर से उठा सके आज शोशल मीडिया पर चल रहा है यह मुद्दा कोरोना के कारण सोशल मीडिया तक ही सीमी थे लेकिन हमारे बीच उपस्तित हमारे जो महमाने उन्होंने बताया कि आने वाले दिनों में जैसे कि कोरोना की रफ्तार कम होगी इस मुद्दे को लेकर आम जनता सडकों पे भी उतरेगी जो जन प्रतिनी दी हैं विधायक सानसद हैं उनके लिए एक तरसी चेताओन ही आम जनता की कि जब जनता सडकों पर उतरे उसके पहले वो किसी नेड़ना तक पहुंच जाएं क्योंक कि अगले करेकमों में हम और उन हस्तियों से आपकी मुलाकात करवाएंगे जो इस शेत्र में एक जनाधार को लेकर चलते हैं आम जनता जिनकी ओर एक विश्वास के साथ देखती हैं उनसे हम आपकी मुलाकात कराएंगे आज सिर्फ इतना ही आज के कारेकम में शामिल होने वाले हमारा आती थी डॉक्टर पुश्कराज सिंग चोहान युवानेता कांग्रेस प्रकाज भावसार जिला प्रवक्ता भाजपा आप दोनों का हम धन्यवाद देते हैं अगले कारिकर में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार मेदादी अजिरो, मेदादी अजिरो, मेदादी अजिरो